नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो, हमारी इकोनॉमी को और ज़्यादा atmanirbhar बनाने के लिए भारत सरकार एक और बड़ा कदम ले रही है। We are going to ban the low grade imports जो कि हम लोग दूसरी कंट्री से मंगवा रहे थे। लो ग्रेड कह लीजिए या फिर सब स्टैंडर्ड प्रोडक्ट्स कह लीजिए जो कि हम लोग दूसरी कंट्री से मंगवाते थे, उनके आयात के ऊपर अब बहुत सारी पाबंदियां लगने वाली हैं। और इंटरेस्टिंगली इसमें जो टोटल हम लोग इंपोर्ट्स को बैन करने वाले हैं उनका जो आंकड़ा है that stands at around 128 billion dollars. और इसमें ये बताया जा रहा है कि China को काफ़ी भारी नुकसान देखने को मिल सकता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं फाइनेंशियल एक्सप्रेस की ये वाली खबर है, government to widen the crackdown on low grade imports and the move is going to hurt the Chinese suppliers the most. बात करेंगे कि यहाँ पर कौन से कौन से ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जिनके ऊपर सरकार शिकंजा कसने वाली है। ऑल्सो डिस्कस करेंगे इस पूरी की पूरी मूव का क्या फायदा हमें देखने को मिलने वाला है। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से। इसके अलावा आप लोग जुड़ सकते हैं using this particular handle on the Unacademy app. और दोस्तों यहां पर हमारी Special Classes भी होती रहती हैं, वहां पर आकर भी आप लोग हिस्सा ले सकते हैं। Right, so India has been very very clear this time. इन्होंने बोला है कि हम लोग सब स्टैंडर्ड गुड्स का फ्लो भारत में चेक करने के लिए, उसके ऊपर रोकथाम लगाने के लिए बेसिकली एक बहुत बड़ा फ्रेमवर्क लेकर आने वाले हैं। The government is planning to firm up the quality specifications for a broader range of imported products because हम लोग सब स्टैंडर्ड गुड्स के ऊपर एक क्रैकडाउन यहाँ पर लाने वाले हैं। इस चीज को लेकर BIS यानी कि bureau of indian standards की एक खास मीटिंग हुई है 20 अप्रैल को, जिसमें कि कई सारी मिनिस्ट्रीज के कई सारे अधिकारी यहाँ पे शामिल हुए, जिसमें कि उन्होंने बताया कौन से कौन से प्रोडक्ट्स हैं जो कि हम लोग बाहर से मंगवाते हैं जिनके ऊपर हमें यहाँ पर क्रैकडाउन करने की ज़रूरत है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो पूरा का पूरा जो यहाँ पर नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स की बात हो रही है उनका नंबर अप्रॉक्सीमेटली 371 है। और इसमें यह कहा जा रहा है कि ये वाले जो 371 प्रोडक्ट्स India बाहर से मंगवाता है इनकी टोटल वैल्यू जो हम एक साल में मंगवाते हैं they are approximately 128 billion dollars, यानी कि टोटल जितना भी हम लोग आयात करते हैं उसमें ऐसा मान लीजिए कि लगभग 25% के आसपास का जो आयात है वो हम लो ग्रेड प्रोडक्ट्स को मंगवा रहे थे और इनके ऊपर अब क्रैकडाउन होने वाला है। ये वाले जो आंकड़े हैं ऑब्वियसली थोड़े पुराने आंकड़े हैं, फाइनेंशियल ईयर 2019 के हैं, कोविड आउटब्रेक के होने के पहले, लेकिन जो नए आंकड़े होंगे वो भी मैं समझता हूं कि लगभग इसके आसपास ऐसे थोड़े ज़्यादा ही होंगे क्योंकि हमारे इंपोर्ट्स पिछले कुछ सालों में बढ़े भी हैं। इसके साथ ही में ऑब्वियसली ये पूरा का पूरा जो मूव है ये इसलिए हो रहा है because हम लोग आत्मनिर्भरता की तरफ जा रहे हैं, हम लोग atmanirbhar भारत को एक रियलिटी बनाने की कोशिश कर रहे हैं। नाउ अगर बात करें कौन से कौन से प्रोडक्ट्स इसके अंदर इंक्लूड किए गए हैं तो दोस्तों नंबर 1 इस पे आते हैं एयर कंडीशनर्स, टॉयज आते हैं, फुटवेयर्स आते हैं, प्रेशर कुकर्स आते हैं, माइक्रोवेव्स आते हैं और इसके अलावा कई सारे प्रोडक्ट्स हैं जो कि अलग अलग सेक्टर्स में आपको देखने को मिलते हैं, जैसे कि consumer electronics, steel, heavy machinery, telecom goods, chemicals, pharmaceuticals, paper, rubber articles, glass, then industrial machinery, then metal products, then furniture, then fertilizer, food and textiles. तो कई सारे सेक्टर्स में, जिस भी सेक्टर में सब स्टैंडर्ड चीज़ों को मंगवाया जा रहा है उस सेक्टर के ऊपर अब शिकंजा कसा जाने वाला है। किस तरीके से काम करेगा इसके लिए अभी तक प्रॉपर फ्रेमवर्क सामने नहीं आया है, लेकिन यहाँ पे BIS के जो डायरेक्टर जनरल हैं Pramod Kumar Tiwari ji, he is also an IAS officer, इन्होंने यहाँ पर कहा है the idea is to identify the imported products for which standard specifications are yet to be developed और रिवाइज्ड। यानी कि जो भी चीज़ हम लोग मंगवाने वाले हैं उसके लिए हम लोग एक स्टैंडर्ड स्पेसिफिकेशन निर्धारित करने वाले हैं कि अगर वो वाली चीज़ उस स्पेसिफिकेशन को मीट करेगी तभी जाकर के उसको India में मंगवाया जाएगा। और ये चीज़ टेस्ट कैसे होगी, इसके लिए हम लोग टेस्टिंग फैसिलिटीज़ को स्थापित करेंगे और वहां पर जाकर के इनकी टेस्टिंग होगी। अगर वो चीज़ उसको पास करती है तभी जाकर के उसको भारी मात्रा में India के अंदर इंपोर्ट किया जाएगा। इसका फायदा क्या होगा? सबसे पहला फायदा होगा कि हमारी जो डिपेंडेंस है वो China के ऊपर काफ़ी कम हो जाएगी, because आपको मालूम होगा कि कई बार आपने सुना भी होगा कि कोई चीज़ अगर ढंग से काम नहीं कर रही, शायद चाइनीज होगी। सो यहाँ पर the decision isn't specific to any country but it could hurt China the most as Beijing is the biggest supplier of low grade products to India. और ये चीज़ I think ऐसी कहानी है जिसके बारे में मुझे आपको ज़्यादा बताने की आवश्यकता नहीं है। सेकेंडली, इसका बड़ा फायदा हमारे डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स को भी हो सकता है, because यहाँ पर सरकार का ये मानना है कि ये जो हमारे डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स हैं, जो हमारे घरेलू यहाँ पे इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, they will collectively enhance the quality of their products so that इनके जो प्रोडक्ट्स हैं वो यहाँ पे मार्केट में ज़्यादा बिक सकें। और जितने भी हमने रिसेंटली trade अग्रीमेंट्स साइन किए हैं यूएई के साथ, ऑस्ट्रेलिया के साथ, और हम लोग आगे जाकर के यूके के साथ साइन करने वाले हैं, उसके भी फायदे हमारे डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स को मिल सकेंगे। अगर आप देखेंगे जो सब स्टैंडर्ड प्रोडक्ट्स होते हैं ये केवल हमारे एनवायरनमेंट और हेल्थ को अफेक्ट नहीं करते बल्कि हमारे डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स को भी अफेक्ट करते हैं। सो इसीलिए इनका फायदा इनको भी देखने को मिल सकता है। एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज क्या हुई कि ये पूरा का पूरा जो मूव हमारी गवर्नमेंट ले रही है इसमें हमारी अप्रोच में काफी बड़ा बदलाव देखने को मिला है। वो किस प्रकार, अगर आप देखेंगे अभी तक हम लोग क्या करते थे, जब भी हम किसी कंट्री के ऊपर शिकंजा कसना चाहते थे वहां से आने वाले इंपोर्ट्स के ऊपर, तो हम लोग जनरली टैरिफ्स को बढ़ाते थे, यानी कि शुल्क बढ़ा देते थे, और इसको हम लोग सिंपल भाषा में बोलते हैं टैरिफ बैरियर्स। टैरिफ बैरियर्स यानी कि किसी प्रकार का टैक्स लगा देना, किसी प्रकार की कस्टम ड्यूटी लगा देना, सो that उस कंट्री से वो वाली चीज भारत में ना आ सके। लेकिन इस बार जो है हमने चेंज इन अप्रोच देखने को मिली है, because we are now going towards non tariff barriers. और आपको बता दूं ये वाली जो अप्रोच है India ने सीखी कहां से है, we have learned this from various developed countries. For example USA ने यहां पर लगभग चौरासी सौ तिरपन नॉन टैरिफ मेजर्स को इंपोज किया, उसके बाद ईयू ने लगभग इकतीस सौ उन्नीस, उसके बाद China ने लगभग उनतीस सौ यहाँ पे इकहत्तर और साउथ कोरिया के द्वारा लगभग उन्नीस सौ और जापान के द्वारा लगभग अठारह सौ से ज़्यादा आइटम्स के ऊपर नॉन टैरिफ मेजर्स को लगाया गया था। लेकिन India जो है वो अभी तक नॉन टैरिफ मेजर्स का इस्तेमाल बहुत ही कम तरीके से कर रही थी। So India is now learning from these countries कि किस तरीके से हम लोग नॉन टैरिफ मेजर्स को लगाएं और हमारी कंट्री में सब स्टैंडर्ड और लो ग्रेड प्रोडक्ट्स को इंपोर्ट जो है वो ना करें। This is the major change in approach जो कि हम लोग आज फॉलो कर रहे हैं। आप क्या सोचते हैं इस डेवलपमेंट के बारे में, डेफिनेटली बताइए कमेंट सेक्शन में। फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। जाने से पहले बता दूं, Unacademy का ऑल इंडिया टेस्ट होने वाला है, प्लीज हिस्सा लीजिए using the code ANIUPSC। Toppers को यहाँ पे कई सारे इनाम भी देखने को मिलेंगे। इसके साथ ही में अगर आप लोग कोई भी कोर्स परचेज करते हैं तो please use the code ANIUPSC, उसमें आपको Unacademy की तरफ से प्रैक्टिस बुकलेट्स भी अवेलेबल करवाई जा रही हैं। और अगर आप दो या दो साल से अधिक का कोर्स परचेज करते हैं दोस्तों, आपको एक साल का course completely free of cost दिया जाएगा using the code ANIUPSC। ये वाले बैचेस आपको उपलब्ध करवाए जाएंगे और मेरे द्वारा भी आपको ये वाले बैचेस अवेलेबल करवाए जाएंगे। साथ ही में आप लोग pathfinder की टेस्ट सीरीज में हिस्सा लीजिए on Saturday at five P M using the code ANIUPSC। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.